Hello friends, welcome back to my channel Z.A garden. और फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं लगभग एक हफ़्ते के बाद अपने प्लांट से रूबरू हुई हूँ, तो मैं सोच रही हूँ आपको भी इनसे मिलवा दूँ अपने प्लांट से, जो मेरे plants हैं। मैं आउट ऑफ स्टेशन थी, इसलिए मैं इनकी देखभाल भी नहीं कर पाई कुछ सही से इन दिनों, और मैं अब वापस आई हूँ तो मैं इन सबको देख रही हूँ मेरे plants किस तरह से हैं, किस कंडीशन में हैं। और ये कुछ plants तो मुझे अच्छे भी दिखे और कुछ काफ़ी बुरी कंडीशन में भी दिखे हैं। ये देखिए मेरे गुलदाउदी के plants हैं, ये देखिए क्या कंडीशन हो गई है। इसमें पानी इतना दे दिया गया, इतना ज़्यादा प्यार दे दिया गया इनको कि ये नाराज़ हो गए हैं। <laughs> इतना पानी डाल दिया गया, ये जो है गल गए हैं प्लांट। ये देखिए, ये ज़्यादा पानी की वजह से plants का ये हाल हो गया है। मेरे गुलदाउदी के लास्ट ईयर के मेरे प्लांट हैं ये। तो ये देखिए, ये प्लास्टिक के पॉट में है, इसमें से पानी भी अच्छी तरीके से ड्रेन नहीं होता है। और ये देखिए ये हाल हो गया। ये वाले प्लांट तो कुछ ठीक हैं मेरे, सही हैं। अब मैं ज़रा इनकी देखभाल करूँगी और इनकी जो है जो डेड लीव्स हैं उनको निकालूंगी और जो भी ख़राब वो हैं, और मैं सेकंड प्रूनिंग भी करूँगी इनकी। एक बार मैं और प्रूनिंग कर चुकी हूँ अब, क्योंकि वो प्रूनिंग मैंने की थी, उसी जो कटिंग्स मेरी निकली थी वो कटिंग मैंने ग्रो की थी, लेकिन माय बैड लक कि वो कटिंग्स जो हैं मेरी कुछ ग्रो होने के बाद भी ख़राब हो गई हैं, काफ़ी हद तक जो है ख़राब हो चुकी हैं। एक दो कटिंग ही बची है उसमें से। तो इस बार भी मैं प्रूनिंग करने के बाद ये कटिंग जो निकलेंगी मैं इनको लगा दूँगी दोबारा से, तो मेरे कुछ प्लांट तैयार हो जाएंगे अभी, और सर्दियाँ आने तक कुछ प्लांट मिल जाएंगे मुझे। और ये मेरे पुराने प्लांट हैं, इनकी प्रूनिंग हो जाएगी तो इनमें फिर से अच्छी नई स्टेम्स निकल आएंगी और ये प्लांट जो है बुशी हो जाएंगे, ये अच्छे हो जाएंगे। सब ठीक हैं प्लांट, बस एक प्लांट मेरा ख़राब हो गया है, काफ़ी हद तक ख़राब हो गया, क्योंकि उसमें पानी शायद ज़्यादा हो गया है, इस वजह से जो है वो, और धूप में भी नहीं रखा था, साए में रखा हुआ था शेड में, तो इस वजह से पानी सूख भी नहीं पाया, तो वो उसकी जड़ें जो हैं काफ़ी गल गई हैं और वो प्लांट मेरा ख़राब हो गया। ये देखिए, ये पुराने पत्ते तो हर प्लांट के जो हैं डेड हो ही जाते हैं, सूख जाते हैं, उनको हटाना पड़ता है। इस तरह से मैं सारे ये लीव्स जो हूँ ख़राब लीव्स हटा रही हूँ, सूखी हुई इनकी। ये देखिए, ये सब जो है पुरानी पत्तियाँ सूख चुकी हैं, उनको हटा दे रही हूँ मैं। देखिए ये सारी नई, ये मैंने एक बार जो प्रूनिंग की थी वो सब वहाँ पर से नई नई शाखें निकल आई हैं और बहुत अच्छे प्लांट सही हो रहे हैं, हरे भरे हो रहे हैं ये। और कुछ प्लांट ख़राब भी हो गए हैं मेरे। ये इसके लिए तो हर गार्डनर को तैयार रहना चाहिए, छोटा या बड़ा कैसा भी गार्डनर हो उसको तैयार रहना चाहिए कि कुछ प्लांट तो ख़राब हो ही जाते हैं, हमेशा सभी के ख़राब हो जाते हैं, कुछ अच्छे रहते हैं तो कुछ ख़राब हो जाते हैं। हम नए प्लांट लाते हैं नर्सरी से और ज़रूरी नहीं होता मेरे सारे प्लांट अच्छे रहें, बचे रहें। कुछ plants उसमें भी मेरे सूख जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, लगाने में कुछ ऐसा हो जाता है या कुछ भी होता होगा तो वो प्लांट मेरे ख़राब हो जाते हैं। ये देखिए, मैं इस तरह से इसकी प्रूनिंग करे दे रही हूँ, जितनी भी नई ब्रांचेज़ निकली हैं उनको मैं सबको प्रून कर दूँगी। ये मैं सेकंड टाइम इसकी प्रूनिंग कर रही हूँ गुलदाउदी की, और इसके बाद अब मैं प्रूनिंग नहीं करूँगी, मैं पिंचिंग करूँगी इसके बाद, तो ये थोड़े बुशी हो जाएंगे और इसमें ज़्यादा सी ब्रांचेस निकलेंगी और जितनी ब्रांचेस होंगी उतने ही बड्स बनेंगी आगे जाके सीज़न पर, उतने ही फ्लावर आएँगे इसमें ज़्यादा तादाद में। ये देखिए इस तरह से मैं इन सबको कट करके निकाल दूँगी, ऊपर ऊपर की जितने भी स्टेम्स हैं उनको मैं प्रून कर दूँगी। आज मैंने बहुत सारे काम किए हैं अपने गार्डन के, जितने भी मेरे गार्डन में सब plants पर तो मैं काम नहीं कर पाई हूँ क्योंकि बहुत काम हो जाता है। तो मैंने सिर्फ थोड़ा बहुत ही बस पत्तियाँ निकाली हैं, सूखे हुए फ्लावर जो थे वो निकाले हैं कहीं पर से, यही सब मैं कर पाई हूँ, इससे ज़्यादा नहीं कर पाई हूँ क्योंकि काफ़ी दिन से मैं कुछ कर नहीं पाई थी, बाहर चली गई थी, तो इसलिए अब मैं वापस आई हूँ तो मैं सब थोड़ा थोड़ा करके करूँगी काम। अब ये गुलदाउदी का काम बहुत ज़रूरी था तो इसको मैंने सबसे पहले किया है। अभी मैं इसकी सब सूखी पत्तियों को निकाल रही हूँ क्योंकि पत्तियाँ काफ़ी सूख चुकी हैं, नीचे से जो पुरानी पत्तियाँ थी वो सब सूख गई हैं। और ये सारी पत्ती जितनी भी नई लीव्स आई हैं ये सब अच्छी हैं, पुरानी जितनी थी वो सब सूख चुकी हैं फ्रेंड। अब एक दो महीने बाद इसका सीज़न शुरू होने वाला है फ्लावरिंग का, तो इसलिए अभी से इस पर काम करना है, इसकी प्रूनिंग करना है ताकि इसमें नई ब्रांचेस ज़्यादा से ज़्यादा निकलें। हम जहाँ पर से भी कट कर देंगे, एक ब्रांच कट करेंगे वहाँ पर से दो तीन ब्रांचेस निकल आएंगी नई, तो हमारा प्लांट जो है बुशी हो जाएगा। और इसमें जो है इस टाइम कंपोस्टिंग की भी ज़रूरत, वैसे मैं कंपोस्ट तो दे चुकी हूँ सब में, सारे प्लांट में मैंने कंपोस्ट दे दी है कुछ दिन पहले, अभी ज़रूरत नहीं है इसकी, बस सिर्फ अभी प्रूनिंग करना है। ये देखिए फ्रेंड, ये जो है इस तरह से मैं जितनी भी ब्रांचेस हैं निकली हुई सबको प्रून कर रही हूँ। ये बहुत ज़रूरी होता है गुलदाउदी में। अगर आपके पास प्लांट है, पुराने लास्ट ईयर के प्लांट हैं, तो आप भी प्रूनिंग एक दो बार उसकी कर देंगे तो आपके प्लांट अच्छे हो जाएंगे, नई जान आ जाएगी उसमें पुराने। ये देखिए मेरा बहुत हद तक ख़राब हो गया ये वाला प्लांट, ये गल चुका है अंदर से, रूट्स गल गई हैं इसकी। कुछ रूट्स तो सही हैं अभी, उन्हें निकाल के मैं सही करके दोबारा लगा दूँगी, और कुछ रूट्स बिल्कुल गल गई हैं, ज़्यादा पानी की वजह से हो गया है। क्योंकि मैं जिस एक बच्चे से कह गई थी पानी डालने के लिए plants में, तो वो उसने भर भर के पानी डाला है खूब अच्छी तरीके से सही से, तो ये इसमें जो है प्लांट पानी जो है वो ड्रेन नहीं हो पाया है, इसलिए ये प्लांट हमारा गल गया है नीचे से जड़ों से। ये देखिए फ्रेंड, ये सब जड़ें इसकी गल गई हैं। कुछ जो सही जिन जिन प्लांट जिन जो जड़ें सही हैं जिन प्लांट की, वो मैं लगा दे रही हूँ इसमें सही करके। ये देखिए इस तरह से मैंने सब साफ़ करके नीचे से उसको लगा दिया है और ये जो है मेरा चल जाएगा प्लांट।
ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से अच्छी तरीके से मैंने लगा दिया है और ये हो जाएगा। मैं इन सारे plants को धूप में रखूँगी, अभी तक मेरे शेड में रखे हुए थे। ये देखिए फ्रेंड, ये सब मैं काम छोटे मोटे सब दिखा रही हूँ आपको। ये मैंने जो है ये इफोरबिया मिली की कटिंग लगाई थी, ये देखिए मेरी सक्सेस हो गई है, बहुत अच्छी चल रही है कटिंग, ये बिल्कुल ठीक है। उस बच्चे ने जो पानी डाला है वो सब उसने जड़ें खोल दी हैं, जड़ों के ऊपर पानी डाल दिया है, सब मुझे ठीक करना पड़ा। ये देखिए अरेलिया की कटिंग मैंने लगाई थी, कितनी सक्सेस हुई है, सब नई नई पत्तियाँ इसमें नई कोपल निकल आई है, नई पत्तियाँ आ गई हैं, बहुत अच्छी सक्सेस हुई है ये। ये देखिए सारी कटिंग्स निकली हैं गुलदाउदी की, अब मैं इन सबको जो है ग्रो कर लूँगी कटिंग्स। ये देखिए मेरे कलंचों के प्लांट हैं, ये मैंने एक बहुत बड़ा मेरा प्लांट था, एक बड़े से उसमें लगा हुआ पॉट्स में मैंने इनको सबको डिवाइड करके दो तीन प्लांटर में अलग अलग करके लगा दिया है। ये देखिए ये ड्रेसीना का मैंने एक प्लांट से तीन प्लांट बना दिए हैं, एक ही प्लांटर में मैंने लगा दिया, सब अच्छे ग्रो हो गए हैं मेरे। ये देखिए सारे प्लांट, सुदर्शन का है प्लांट ये, और ये मेरा मधुमालती का भी लगा हुआ है साइड में, लेकिन इसमें इस बार फ्लावरिंग नहीं हो रही है। लास्ट ईयर तो फ्लावरिंग हुई थी जब मैं नया लाई थी, इस साल बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं हुई। ये देखिए नोलिना पाम है, पोनीटेल पाम। ये सारे प्लांट मेरे इस तरह से रखे हुए हैं। चार पाँच दिन मैंने प्लांट को देखा नहीं है तो उनकी कंडीशन सबकी ख़राब हो गई है और मुझे बहुत दुख हो रहा देख के। ये देखिए फ्रेंड, ये सब प्लांट जो है इस तरह से हो रहे हैं। बारिश नहीं हो रही है हमारे यहाँ, बहुत कम बारिश हो रही है, बस बूंदाबांदी की हद तक बारिश होती है। इस बार गर्मी अभी तक बहुत ज़्यादा है, गर्मी की वजह से ही प्लांट ख़राब हो रहे हैं। और मैंने जो बहुत सारी कटिंग्स और भी लगाई थी plants की, तो बहुत सी कटिंग ख़राब हो गई हैं गर्मी की वजह से, कटिंग ग्रो नहीं हो पाई हैं। ये देखिए एलोवेरा है लगा हुआ, एक बड़े से टब में मैंने एलोवेरा लगा रखा है। ये ड्रेसीना है। ये सारी कटिंग्स मैंने, सॉरी, ये जितने भी मैंने उसके प्लांट है गुलदाउदी के, इसके पेड़ों के नीचे रख दिए हैं मैंने। हल्का हल्का शेड और हल्की धूप भी आएगी, ऊपर ग्रीन नेट भी लगा हुआ है। ये देखिए मैंने इसकी हार्ड प्रूनिंग करी थी फाइकस की, ये भी अब नई इसमें कोपल आने लगी है। देखिए मेरा अरेलिया कितना खूबसूरत हो रहा है। ये ऊपर कुछ मैंने जो है ये टर्टल वाइन लगा कर रखी हुई है। ये देखिए ये पिलर के ऊपर कितनी खूबसूरत लग रही है फ्रेंड, बहुत अच्छी लग रही है। ये देखिए मेरा कड़ी पत्ते का पेड़ है, ये भी कुछ थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है मुझे, इसकी पत्तियाँ थोड़ी मुरझाई हुई लग रही हैं, पता नहीं क्या वजह है। पानी भी ठीक दिया है इसमें तो <clears throat> सब कुछ ठीक ठीक है। ये सब मेरा देखिए नाइन ओ क्लॉक और ये लोटस कैक्टस, पिटूनिया, गुड़हल और ये देखिए विंका, मॉस रोज़, ये सभी चीज़ें इधर रखी हुई हैं। <clears throat> सॉरी।
ये देखिए समी का पेड़ है, बहुत बड़ा सा पेड़ है। अभी मैंने इसकी हार्ड प्रूनिंग करी थी कुछ टाइम पहले, लेकिन ये फिर से काफ़ी हरा भरा हो गया है। ये देखिए मेरा नाग चंपा का बहुत ऊंचा पेड़ हो गया है, बहुत बड़ा। मैं बस यही इंतज़ार करती रही कि अच्छी बारिश हो तो इसको मैं हार्ड प्रूनिंग कर दूँ इसकी, लेकिन बारिश ही नहीं हो रही है। हमारे हमारे यहाँ बहुत कम, बहुत हल्की बारिश हो रही है, कभी कभी होती है बूंदाबांदी के हद तक। ये देखिए घर के अंदर वाले plants हैं मेरे सब रखे हुए। ये जीजी प्लांट है, कुछ दिन पहले मैंने इसको रिपोर्ट किया था, ये दूसरे प्लांटर में लगा हुआ था, मैंने इसमें सेरेमिक पॉट में लगा दिया इसको। ये देखिए सब मेरे डॉर्फ वैरायटी के ये स्नेक पाम लगे हुए हैं। इंडोर plants जो हैं वो गर्मी की वजह से काफ़ी ख़राब हो जाते हैं। बहुत नाजुक सारे प्लांट हैं और गर्मी इतनी ज़्यादा पड़ी है इस बार के बारिश हुई नहीं है बिल्कुल, गर्मी बहुत पड़ी है तो इसलिए plants की कंडीशन काफ़ी <clears throat> ख़राब सी हो रही है। ये देखिए मेरी फर्न भी ख़राब हो गई है, एक फर्न तो बिल्कुल ख़त्म हो गई है मेरी, एक ये ख़राब हो गई है। अभी देखिए शायद सही हो जाए कुछ दिन में। ये मुसंडा है, इसमें फ्लावरिंग हो रही है। ये देखिए सारे plants रखे हुए हैं। ये देखिए फ्रेंड, ये सारे मेरे इंडोर plants हैं। ये देखिए मैंने पिंक वाला सिंगोनियम जो है इसकी भी कटिंग लगाई थी, वो हो गई है। ये देखिए फ्रेंड, ये <clears throat> इस तरह से सब रखे हुए हैं घर के अंदर मेरे। अभी बहुत सारे प्लांट मैंने आपको नहीं दिखाए हैं, क्योंकि अगर सारे प्लांट दिखाने लगूंगी तो मेरी वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं कुछ प्लांट आपको दिखा रही हूँ, आधे से ज़्यादा दिखाए मैंने। ये देखिए मेरा क्रोटन कितना खूबसूरत प्लांट है, बहुत खूबसूरत है, ये बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए डबल पेटल चांदनी है, ये एक जोरा है, इसमें फ्लावरिंग हो रही है। ये देखिए चांदनी के वाइट फ्लावर बहुत अच्छे आ रहे हैं, अभी इसमें जैसे स्टार्ट हुई है ये फ्लावरिंग। लेडी पाम है, ये जेड प्लांट है, सिंगोनियम है। ये देखिए टंगल हार्ट कितनी खूबसूरत लग रही है, छोटे से पॉट में लगा के मैंने रखी है, कितनी बड़ी हो गई है। ये मेरे ये स्पाइडर plants मेरे कुछ ख़राब हो रहे हैं, पता नहीं क्या बात है। मैंने डिवाइड करके दो पॉट में लगा दिया था, तो जब से ये जो है प्लांट मेरा ख़राब सा लगने लगा है। ये देखिए मनी प्लांट है, कितना बुशी हो रहा है ये, और बहुत बड़े बड़े पत्ते हैं इसके।
बस जहाँ जगह मिली है वहाँ प्लांट रख दिए हैं, क्योंकि मेरे घर में भी बहुत जगह नहीं है प्लांट रखने की। ये देखिए, ये मेरे स्नेक प्लांट, ये देखिए मॉस रोज़ कितना खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड। ये मैंने अपने हाथ से बना के पॉट इसमें लगाया है, ये बहुत अच्छा लग रहा है। ये देखिए, वो जो कटिंग मैंने निकाली थी गुले दाऊदी प्रून करा था, वो ये सारी कटिंग मैंने लगा दी है। ये ग्रो हो जाएंगी तो बहुत सारे प्लांट बन जाएंगे मेरे। फ्रेंड, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। Thank you.